Sleep Hygiene, अपने मस्तिष्क को बेहतर नींद के लिए कैसे प्रशिक्षित करें? अच्छे मानसिक स्वास्थ्य के लिए पर्याप्त नींद होना बहुत ज़रूरी है। नींद की कमी वास्तव में मानसिक बीमारी का कारण बन सकती है। एक अनुसंधान में यह पाया गया है कि डिप्रेशन का इलाज करने के सबसे प्रभावी तरीकों में से एक है लोगों को नींद की गुणवत्ता और मात्रा में सुधार लाना। इसके अलावा यह भी पता चला है कि अनिद्रा के समाधान के बाद उनमें से सतासी प्रतिशत ने अपने डिप्रेशन में सुधार का अनुभव किया है। आठ सप्ताह की अच्छी नींद के बाद उनके डिप्रेशन के लक्षण काफ़ी कम हो गए। अतः हमें जानना चाहिए कि हम नींद पाने की अपनी क्षमता को कैसे सुधारें। जब कुछ लोग अपनी समस्याओं जैसे डिप्रेशन, चिंता या पारिवारिक समस्याएँ आदि के इलाज के लिए काउंसलर या साइकोथेरेपिस्ट के पास जाते हैं तो सबसे आम जुड़ी समस्याओं में से एक है नींद की समस्या। उन्हें नींद आने में कठिनाई का अनुभव होता है या नींद पूरी करने के बाद भी थकान महसूस करते हैं, जबकि पर्याप्त गुणवत्ता वाली नींद यानी कि क्वालिटी स्लीप लेने से आपके मस्तिष्क का कार्य बेहतर हो सकता है और आप समस्याओं को हल करने में बेहतर हो सकते हैं। आइए जानें कि कैसे हम अपने दिमाग को अच्छी तरह से सोने के लिए प्रशिक्षित कर सकते हैं, जिसे Sleep Hygiene कहा जाता है। Sleep Hygiene का मतलब है कि सोने की अच्छी आदतें, एक ऐसी दिनचर्या जो आपके दिमाग और शरीर को यह जानने के लिए प्रशिक्षित करती है कि अच्छी नींद कैसे लें। बी रेगुलर, जब भी संभव हो एक तय समय पर बिस्तर पर जाने की कोशिश करें और एक ही समय पर जागें। कमरे में रोशनी मंदी करके सोएँ। अपनी गतिविधियों को कम करें। किताब पढ़ने या स्नान करने जैसे शांत गतिविधियाँ करें, क्योंकि ये शरीर और मन को शांत रखने में मदद करती हैं। अपने कैफीन के उपयोग पर एक नज़र डालें। सोने से पहले कम से कम कई घंटों तक कैफीन जैसे कि चाय या कॉफ़ी लेने से बचें। सोने से पहले तेलीय भोजन या ज़रूरत से ज़्यादा खाने से या ओवर ईटिंग करने से बचें, जिससे एसिडिटी और पाचन संबंधी समस्याएँ नींद में रुकावट कर सकती हैं। विभिन्न अध्ययनों में पाया गया है कि दिन के दौरान शारीरिक और मानसिक व्यायाम करना भी आपकी सोने की क्षमता में काफ़ी सुधार ला सकता है। यदि आपको दिन में नींद आ रही है तो आप पावर नैप ले सकते हैं, लेकिन लंबी नींद रात की नींद में बाधा बन सकती है।
नींद की गोलियों का सेवन बिल्कुल भी ना करें और अगर दवाई लेने की ज़रूरत पड़ती है तो डॉक्टर की निगरानी में ही लें। आखिर में एक बहुत ही महत्वपूर्ण संदेश। जब हम अपने शोध में ग्रामीण महिलाओं से बातचीत कर रहे थे तो इन औरतों ने भी रात को नींद ना आने की शिकायत की और इसी चर्चा में एक महिला ने कहा कि जब किसी से दिन में कहा सुनी या झगड़ा हो जाता है तो मैं यह सोचती रहती हूँ कि मैंने यह क्यों नहीं कहा और वह क्यों नहीं कहा। यह मैसेज हमें बहुत ही बड़ी सीख देता है कि बहुत बार हम शरीर को तो सोने के लिए बिस्तर पर डाल देते हैं, मगर हमारा मन फ्री फ्लोटिंग हो इधर उधर दौड़ता रहता है, जिसमें डिप्रेशन, चिंता या तनाव देने वाले विचार बेरोक टोक घूमते रहते हैं और हमारी नींद के लिए एक बहुत बड़ी बाधा बनते हैं। यदि आपके साथ भी ऐसा होता है तो आपको सचेतन हो कुछ और तकनीकों का अभ्यास भी करना चाहिए, जैसे शरीर को आराम देने वाली तकनीक पर ध्यान केंद्रित करना, लाइट म्यूज़िक, अपनी सांसों पर ध्यान लगाना, अगर आपका किसी मंत्र में विश्वास है उसमें ध्यान लगाना या कोई भी धार्मिक रिवाज। शरीर के हर हिस्से पर ध्यान दे, उसे आरामदेह बनाना आदि। आजकल मोबाइल ऐप्स भी उपलब्ध हैं जो आपको सोने में मदद करती हैं। कहने का मतलब यह है कि जो भी तरीका आपको पसंद हो और आपके लिए कारगर हो, सोते वक्त उसका इस्तेमाल करना बहुत ज़रूरी है। तथा सोते वक्त आपका तन और मन दोनों ही शांत होने चाहिए, जिससे आपको अच्छी नींद आए और आपकी कुशलता बेहतर हो। धन्यवाद।